हाँ तो अभी हम जो डिस्कस करने जा रहे हैं आपके साथ टॉपिक, ये टॉपिक हमें ये बताएगा कि कोरिलेशन के अंतर्गत दो वेरिएबल के बीच में इंटरडिपेंडेंसी को हम बता सकते हैं, घनिष्ठता को बता सकते हैं, डायरेक्शंस को बता सकते हैं कि अगर एक एक्स में चेंजेस की डायरेक्शन पॉजिटिव है तो वाई में डायरेक्शन निगेटिव है या पॉजिटिव है, और उनके बीच में जो क्या होता है डिपेंडेंसी की डिग्री है वो कितनी, ये बता सकते हैं। बट हम ये नहीं बता सकते हैं कि एक्स वाई को निर्धारित कर रहा है या वाई एक्स को निर्धारित कर रहा है, यानी हम इनके बीच के कैजुअल रिलेशनशिप को नहीं डिफाइन कर पा रहे थे। तो जब इनके बीच के कैजुअल रिलेशनशिप को डिफाइन करना होता है तो वहां पर हम रिग्रेशन मॉडल का प्रयोग करते हैं, Regression Analysis का प्रयोग करते हैं। अब याद रखिएगा, जिस वेरिएबल में, जिस वेरिएबल में परिवर्तन पहले होता है उसे हम लोग इंडिपेंडेंट वेरिएबल की संज्ञा देते हैं। जिस वेरिएबल में परिवर्तन पहले होता है हम उसे क्या बोलते हैं? इंडिपेंडेंट वेरिएबल बोलते हैं। और इसके परिणाम स्वरूप जिस वेरिएबल पर इंपैक्ट पड़ता है, इंपैक्ट स्टडी करते हैं, उसको हम डिपेंडेंट वेरिएबल बोलते हैं। ठीक है, तो यानी परिवर्तन सबसे पहले किस पे हुआ? इस पे हुआ, यानी इंडिपेंडेंट वेरिएबल में परिवर्तन सबसे पहले हमको दिखाई पड़ता है और उसके परिणाम स्वरूप हमको अनदर इंपैक्ट किस पे दिखाई पड़ता है, दैट इज पॉजिटिव और निगेटिव डिपेंडेंट वेरिएबल पर। तो अगर हमारे पास यहाँ पे मान लेते हैं थोड़ी देर के लिए कि जो आपका इंडिपेंडेंट वेरिएबल है वो एक्स वेरिएबल है तथा डिपेंडेंट वेरिएबल आपका वाई वेरिएबल है, तो Regression Analysis के अंतर्गत हम ये कहेंगे कि वाई पर इंपैक्ट हम स्टडी करना चाहते हैं एक्स की, वाई पर इंपैक्ट हम स्टडी करना चाहते हैं एक्स की, यानी एक्स में अगर परिवर्तन होता है तो कितना परिवर्तन वाई पर होगा, इसके विषय में हम तीव्रता का एनालिसिस करना चाहते हैं। एक मिनट, ठीक है, तो ए हम लोग क्या करते हैं कि जब हमारे पास इंपैक्ट स्टडी की हम बात करते हैं तो इंपैक्ट स्टडी की बात यह होती है कि हमारे पास जो वेरिएबल्स होते हैं, इंडिपेंडेंट वेरिएबल आपका पहला होता है और उसका इंपैक्ट डिपेंडेंट वेरिएबल पर कैसे पड़ता है, इसकी स्टडी को अग, के अंतर्गत हम इंडिपेंडेंट वेरिएबल में हमने यहाँ पर एक्स को ले लिया है तथा डिपेंडेंट वेरिएबल के अंतर्गत वाई को ले लिया है। तो अगर हम एक्स वाई के ऊपर एक्स का इंपैक्ट स्टडी करना चाहते हैं तो हम क्या कहेंगे, इसे हम रिग्रेशन मॉडल के अंतर्गत अध्ययन कर सकते हैं।
अब रिग्रेशन मॉडल के अंतर्गत x में अगर एक यूनिट का परिवर्तन करें, ठीक है, या हम कह दें कि 100 यूनिट का परिवर्तन करें, तो क्या y पर भी 100 यूनिट का ही परिवर्तन होगा? अगर 100 यूनिट का परिवर्तन यानी इंपैक्ट अगर वही सेम आता है, y, y के ऊपर भी डिपेंडेंट वेरिएबल के ऊपर 100 आता है, तो हम क्या कहेंगे, परफेक्ट इसके बीच में कोरिलेशन है। और जो इसकी कोएफिशिएंट वैल्यू है, रिग्रेशन मॉडल ये कह रहा है कि उसका कैजुअल इफेक्ट 100% है। <clears throat> लेकिन अगर इसके ऊपर जो इम्पैक्ट है वो कम पड़ रहा है, तो हम ये कह, कहेंगे कि रिग्रेशन मॉडल के अंतर्गत कि एक इकाई अगर एक्स में परिवर्तन होता तो वाई पर उसके ऊपर सेम प्रभाव न पड़ करके अन्य कुछ प्रभाव पड़ता है, उसको हम जिस मॉडल से अध्ययन करते हैं वो मॉडल हमारा क्या कहलाता है, Regression Analysis कहलाता है। ठीक है, तो Regression Analysis के अंतर्गत इंडिपेंडेंट वेरिएबल का डिपेंडेंट वेरिएबल पर कितना प्रभाव पड़ता है इसका अध्ययन किया जाता है। साथ ही साथ इसमें वन डायरेक्शन और टू डायरेक्शन भी आप देख सकते हो कि आप अगर y को डिपेंडेंट वेरिएबल और x को इंडिपेंडेंट वेरिएबल बना लेते हैं तो हमारे पास ये फलन होता है। लेकिन अगर हम इसका उल्टा कर दें कि y में परिवर्तन अगर होता तो x में क्या इंपैक्ट पड़ता है, तो इसकी स्टडी को का भी मॉडल हम बना सकते हैं। ठीक है, तो जब आपके पास दो वेरिएबल हैं, x एंड y दो वेरिएबल हैं, तो इसे सिंपल लीनियर मॉडल कहेंगे। क्या कहेंगे? सिंपल लीनियर मॉडल कहेंगे। लेकिन जब हमारे पास y के ऊपर आपका x, z, u, v कई वेरिएबल इंपैक्ट डालने लगे, ठीक है, देखो आप एजुकेशन ले रहे हो, ठीक है, आप कहीं पढ़ाई कर रहे होगे, आपकी पढ़ाई में योगदान आपके फादर का होगा, पहला कंपोनेंट है, ठीक है, वो आपको पैसे देते होंगे, आपकी मदर का योगदान होगा, वो भी आपको मेंटल सपोर्ट देती होंगी, आपके ब्रदर का इम्पैक्ट हो, होगा, ब्रदर सपोर्ट कर रही होगी, सिस्टर सपोर्ट कर रही होगी। तो यानी अगर आपकी एजुकेशनल अचीवमेंट की मैं बात करता हूं तो ये सब लोगों का सहयोग है। ठीक है, तो ये सारे क्या है, इंडिपेंडेंट वेरिएबल हैं। डिपेंडेंट वेरिएबल आप हो, आपकी एजुकेशन डिपेंडेंट वेरिएबल है। तो जब हम फादर का इंपैक्ट आपके ऊपर स्टडी कर रहे हैं, देखिए सबकी वैल्यू आपके लिए लाइफ में अलग-अलग है। हो सकता है कि ये चार कंपोनेंट में फादर का कंपोनेंट आपके लिए 0.6 है, यानी 60% इंपैक्ट एजुकेशन पर फादर जो आपके पैसे प्रोवाइड कर रहे हैं उनका है, लेकिन 0.3% मम्मी का इंपैक्ट है। मम्मी क्या करती है, आपको बहुत इमोशनल सपोर्ट देती है। 0.5 ब्रदर का है और 0.5 सिस्टर का है। तो हम क्या कहेंगे कि ब्रदर और सिस्टर का रोल आपकी एजुकेशन में पॉजिटिव तो है, बट डिग्री बहुत कम है।
डिग्री बहुत कम है। सबसे ज्यादा हाई डिग्री किसकी है? फादर की, दूसरे नंबर पर मदर की, तीसरे नंबर पर ब्रदर की और तीसरे ही नंबर पर आपके सिस्टर की। तो जब हम इस प्रकार की कोई स्टडी एनालिसिस करते हैं तो उसे हम लोग क्या कहते हैं? हम उसे कहते हैं मल्टीपल रिग्रेशन मॉडल। तो मल्टीपल रिग्रेशन मॉडल के अंतर्गत हम लोग, एक मिनट, इसको मुझे हटाना होगा, लिंक स्लाइड क्यों नहीं हट रही, वन वन करके हटेगा क्या मुझे ऐसा? ओके, सेव होगा, सेव मोड में चला गया, नो प्रॉब्लम। ठीक है, तो अब हम क्या करते हैं कि जैसे आपकी एडुकेशन है, एडुकेशन है, एडुकेशन में आपको मैं अभी डिसाइड कर रहा हूं कि जो फादर हैं वो इंडिपेंडेंट वेरिएबल की तरह रोल अदा करते हैं, बट इस इनका इम्पैक्ट आपकी स्टडी में मैंने कहा 0.6% है, ये कोफिशिएंट वैल्यू है, ये बीटा की वैल्यू है। ये कहां से निकलेगा? आपके निकलेगा कोरिलेशन से निकलेगा। फिर मैंने कहा कि दूसरा कंपोनेंट आपके मदर का है और मदर में जो ये आपके पास कंपोनेंट है बीटा कंपोनेंट का मान वो 0.3 है। और तीसरा मैंने कहा कि ब्रदर का इम्पैक्ट, और मैंने चौथे कंपोनेंट की बात किया कि सिस्टर का इम्पैक्ट। तो हम क्या कह रहे हैं कि जीरो पॉइंट आपके पास 0.05 और 0.05 है, तो मदर ब्रदर और सिस्टर का दोनों को मिलाकर के 0.1 है, ठीक है। और उसके पास क्या होता है मदर का, और सबसे ज़्यादा हाई इंपैक्ट फादर का है। तो हम कहेंगे कि आपकी एडुकेशन में 60% योगदान आपके फादर का है, 30% योगदान आपकी मदर का है, फिफ्टी परसेंट, फाइव परसेंट योगदान आपके ब्रदर का है तथा 5% आपके योगदान किसका है, सिस्टर का है। तो इस प्रकार जो 100% इंपैक्ट आपकी एजुकेशन में जो आपने अचीवमेंट किया है वो एक कंपोनेंट ना होकर के कई कंपोनेंट से युक्त है। इस प्रकार हम क्या कहेंगे कि जो आपका एजुकेशनल अचीवमेंट है, ठीक है, मान लीजिए आप आईएएस बन जाते हो, तो जो आपका एजुकेशनल अचीवमेंट है इट इज फंक्शन ऑफ क्या होता है, contribution of father, contribution of mother, contribution of brother and contribution of sister. तो इसको अगर मैं मल्टीपल रिग्रेशन मॉडल के अंतर्गत दिखाऊंगा तो beta one coefficient and father, ठीक है, F one plus beta two coefficient into mother plus beta three component into brother और बीटा फोर कंपोनेंट into sister. तो ये आपके पास एजुकेशनल अचीवमेंट का मॉडल बन जाता है, एक लीनियर इक्वेशन बन जाता है। और लीनियर इक्वेशन में अगर आपने इस बीटा का मान फाइंड आउट कर लिया तो आपको पता चल जाएगा कि जो सामने वाला इंडिपेंडेंट वेरिएबल है ये dependent variable educational educational achievement पे कितना अधिक इंपैक्ट डाल रहा है।
ठीक है, तो ये एक इमेजिनरी मॉडल आपका बन जाता है रिसर्च में कि जो आपका मल्टीपल रिग्रेशन मॉडल होता है वो हम ये मान के चलते हैं कि जो इंडिपेंडेंट वेरिएबल होते हैं उनको दाहिनी साइड लिखा जाता है और उस वेरिएबल के पहले हम उसके बीटा यानी कोफिशिएंट कंपोनेंट को लगा देते हैं, मल्टीप्लाई के रूप में रख देते हैं और रिग्रेशन मॉडल या Regression Analysis के आधार पर हम इस बीटा की वैल्यू को ढूंढते हैं और इस बीटा की वैल्यू अगर मुझे फाइंड आउट हो गई, suppose that in the model, इस इन दिस मॉडल में हमको पता चल जा रही है कि जो बीटा का मान है, ठीक है, वो आपके पास यहाँ पर मेरे पास मैंने मान लो निकाल लिया है, तो हमारे पास क्या हो जाता है कि फादर का इंपैक्ट तो 0.6 एफ वन हो जाएगा, प्लस आपके पास 0.3 आपके पास ये एम हो जाएगा, plus 0.05 brother and plus 0.05 sister हो जाएगा। तो ये आपके एजुकेशनल अचीवमेंट का मॉडल हो जाएगा। तो इस प्रकार का जब हम मॉडल स्टडी करते हैं तो इसे हम लोग मल्टीपल रिग्रेशन मॉडल की संज्ञा देते हैं। यानी आपका जो डिपेंडेंट वेरिएबल है उस डिपेंडेंट वेरिएबल पर कई इंडिपेंडेंट वेरिएबल का इंपैक्ट रहा, लेकिन सारे इंडिपेंडेंट जो वेरिएबल्स आपके रहे वो सारे इंडिपेंडेंट वेरिएबल समान रूप से योगदान नहीं दिए हैं, समान रूप से एक जो योगदान नहीं दिए हैं। अगर मैं कहूं कि जो मेजर कंपोनेंट आपका था तो मेजर कंपोनेंट में मैं इन दो वेरिएबल को रखूंगा और ये दो वेरिएबल आपकी एजुकेशनल अचीवमेंट में सिग्निफिकेंट, सिग्निफिकेंट रोल अदा किए हैं। लेकिन आपके ये दो जो कंपोनेंट हैं, जो बीटा कोफिशिएंट है, इन्होंने रोल तो अदा किया but it is not significant, यानी बहुत ज्यादा सार्थक इनका भूमिका ये दो कंपोनेंट की नहीं रही है। तो इसी प्रकार हमारी अर्थव्यवस्था में क्या करती है सरकार, क्या करती है कि सरकार लोगों का सोशियो इकोनॉमिक कंडीशन इंप्रूव करना चाहती है। तो सोशियो इकोनॉमिक कंडीशन सरकार जानती है कि किसका फलन है। आप कहोगे कि सर हेल्थ सुविधाओं का, अगर हेल्थ सुविधाएं अगर इकोनॉमी में अच्छी हैं तो निश्चित रूप से सोशियो इकोनॉमिक कंडीशन किसी व्यक्ति की अच्छी रहेगी। हमने कहा अद-, अदर कंपोनेंट बताइए, आपने कहा सर अच्छी एजुकेशन, अगर हमारे देश में एजुकेशन अच्छा रहेगा तो निश्चित रूप से सोशियो इकोनॉमिक कंडीशन अच्छा रहेगा। हमने कहा अदर कंपोनेंट, आपने कहा एम्प्लॉयबिलिटी, अगर लोगों को रोजगार मिलता रहेगा तो ऑटोमेटिक निश्चित रूप से उनका क्या हो जाएगा, रोजगार मिलने से निश्चित रूप से उनका सोशियो इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस पर इंपैक्ट बढ़ेगा। अगर मैंने कहा अदर कंपोनेंट तो there are the many component which decide the socio economic condition of a family.
ठीक है, एक फैमिली की सोशियो इकोनॉमिक कंडीशन को डिटरमाइन करने वाले बहुत से वेरिएबल्स हो सकते हैं। अब आपने क्या किया, हेल्थ को, एजुकेशन को, एम्प्लॉयबिलिटी को या अदर कंपोनेंट को लेकर के एक रिग्रेशन मॉडल बनाया। रिग्रेशन मॉडल का मतलब होता है कि इन वेरिएबल को आपने स्टडी में ढूंढा और स्टडी में ढूँढने के बाद सोशियो इकोनॉमिक का सबसे एक्टिव वेरिएबल घोषित किया। याद रखना, एक्टिव वेरिएबल कई प्रकार के होते हैं। ठीक है, एक्टिव वेरिएबल का मतलब क्या होता, अगर कोई ओल्ड पर्सन है तो ओल्ड पर्सन के लिए हॉस्पिटल जो होगा वो एक्टिव वेरिएबल होगा। लेकिन वहीं अगर यंग एक पर्सन है, जैसे आप लोग हो, तो आप लोगों के लिए हॉस्पिटल एक एक्टिव वेरिएबल के रूप में काम नहीं करेगा। वहीं एक अगर रिक्शा वाला है, रिक्शा वाला के लिए quality of higher education impact नहीं डालेगी भाई, उसको रिक्शा चलाना है, उसका सोशियो इकोनॉमिक कंडीशन आपकी इलाहाबाद यूनिवर्सिटी की मान लीजिए क्वालिटी इंप्रूव हो जाती तो रिक्शे वाले के इनकम पे या सोशियो इकोनॉमिक उसकी फैमिली पर कोई इंपैक्ट नहीं पड़ने वाला है। ठीक है, तो इस प्रकार जो आपका एक्टिव वेरिएबल होता है वो फिल्टर करना पड़ता है कि उस सोसाइटी में कौन-कौन से वेरिएबल एक्टिव हैं और कौन-कौन से इनएक्टिव फॉर्म में पाए जाते हैं जो सोशियो इकोनॉमिक कंडीशन को डिटरमाइन करते हैं। मान लीजिए हम आप कह, कह दें कि आपके गाँव में लोगों को अगर मैं सोशियो इकोनॉमिक कंडीशन डेवलप करना चाहता हूं तो क्या कहोगे, तो आप कहोगे सर हमारे यहाँ ड्रिंकिंग वाटर बड़ी प्रॉब्लम है, ड्रिंकिंग वाटर हैंडपंप है लेकिन उसमें गंदा पानी आ रहा है। हो सकता है कि वो एक्टिव वेरिएबल सबसे इंपॉर्टेंट हो क्योंकि वो गंदा पानी लोगों को बीमार कर रहा और most of the income family की 50% इनकम क्या करती हो रही है वो केवल इलाज में चली जा रही है। मैं बताऊँ, हमारी गरीबी का एक बीपीएल फैमिली का या एक मिडिल क्लास फैमिली का, आपकी फैमिली का हो चाहे मेरी फैमिली का हो, 50% इनकम केवल और केवल किस पे जाती है, दवा में, मेडिसिन में जाती है। अगर यही पैसा कंजप्शन में चली जाती तो हमारा स्वास्थ्य अच्छा होता। तो कहीं ना कहीं हमारा हेल्थ इशू एक इंपॉर्टेंट फैक्टर के रूप में काम करता है। तो इन वेरिएबल का जब इम्पैक्ट हम स्टडी करते हैं, मॉडल बनाते हैं, तो जैसे मान लीजिए आपका इसमें एक स्टूडेंट ने कहा कि सर मुझे हेल्थ सबसे इंपॉर्टेंट, फिर एजुकेशन लगता है, फिर एम्प्लॉयबिलिटी लगती है, लेकिन दूसरा स्टूडेंट भी इसमें हो सकता है वो कहता है कि नहीं सर सोशियो इकोनॉमिक कंडीशन जो मेरे गांव में है दैट इज डिटरमाइंड बाय, वो डिटरमाइंड किस पे करेगी, वो डिटरमाइंड करेगा ड्रिंकिंग वाटर। फर्स्ट मैं कंपोनेंट को लूंगा ड्रिंकिंग वाटर, सेकंड कंपोनेंट लूंगा इंफ्रास्ट्रक्चर यानी रोड वहां पे अच्छी नहीं, तीसरा मैं टॉयलेट, टॉयलेट इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करूंगा। तो ये उसके गांव का रिग्रेशन मॉडल होगा। जरूरी नहीं है कि वो रिग्रेशन मॉडल आपके गांव का उसके गांव का समान हो।
ठीक है, तो अब क्या करेगा, वो एक इमेजिनरी मॉडल बनाएगा, और इमेजिनरी मॉडल का मतलब होता है कि सोशियो इकोनॉमिक, जो सोशियो इकोनॉमिक मॉडल आपका बना तो वो क्या करेगा, एक तो आपका इसमें कांस्टेंट कंपोनेंट रखा जाता है, क्या कहते हैं, कांस्टेंट कंपोनेंट, प्लस अब यहां से बीटा वन इंटू हेल्थ लेकर के काम करेंगे, फिर प्लस बीटा टू आपका एडुकेशन ले लेंगे, प्लस बीटा थ्री आपका क्या ले लेंगे, बीटा थ्री इसके बाद हम लोगों ने क्या किया, ड्रिंकिंग वाटर ले लिए। तो ये आपके सोशियो इकोनॉमी का मॉडल हो गया। अब रिग्रेशन मॉडल के अंतर्गत हमको बीटा वन का मान, बीटा टू का मान, बीटा थ्री का मान ढूंढना होता है, और अगर बीटा वन, बीटा टू और बीटा थ्री का मान मिल गया तो अगर मैंने यहां पर पुट कर दिया और उसके बाद वर्तमान हेल्थ की कंडीशन को पुट कर दिया तो मुझे socio economic condition of that village मुझे आसानी से ट्रैक हो जाएगी। तो रिग्रेशन मॉडल मैं बेसिक कंपोनेंट के अंतर्गत ये बताना चाहूंगा कि जो रिग्रेशन मॉडल होता है वो रिग्रेस करता है, वो भविष्य कथन के रूप में बताता है कि भविष्य में क्या होगा। तो ये दो प्रकार का होता है, एक आपका होता है सिंपल रिग्रेशन मॉडल जिसके अंतर्गत दो वेरिएबल होते हैं, एक इंडिपेंडेंट वेरिएबल होता है और एक डिपेंडेंट वेरिएबल होता है, और दूसरा आपके पास जो होता है मल्टीपल रिग्रेशन मॉडल, और मल्टीपल रिग्रेशन मॉडल इसके अंतर्गत जो आपका डिपेंडेंट वेरिएबल होता है कई अनदर वेरिएबल से डिटरमाइन होता है। तो यहाँ पर जो हम आपके साथ स्टडी करने जाएंगे, कुछ हमारे पास डेटा सीरीज होगा, उस डेटा सीरीज से हम सिंपल रिग्रेशन मॉडल को प्लॉट करना चाहेंगे और कुछ डेटा के आधार पर हम मल्टीपल रिग्रेशन मॉडल को प्लॉट करना चाहेंगे, लेकिन इमेजिनरी एक मॉडल बना लेंगे और इमेजिनरी मॉडल बनाने के बाद फिर उसको एक्चुअल मॉडल के रूप में हम प्लॉट करना पसंद करेंगे, तो वो हमें क्या कहलाएगा, मल्टीपल रिग्रेशन मॉडल के नाम से जाना जाएगा। तो ये बेसिक कंपोनेंट है और इसके अंतर्गत भविष्य कथन इसलिए है कि अगर हेल्थ की सिचुएशंस को या भविष्य में हेल्थ अगर आपको इंप्रूव करना है तो भविष्य में कितना हो जाएगा, तो हेल्थ की सारी वैल्यूज को अगर आप चेंज कर दोगे, अगर बीटा की वैल्यू मुझे मिल गई इक्वेशन से, तो भविष्य में 2022 में, 23 में, 24 में, 25 में क्या socio economic condition of the economy रहेगी, वो ऑटोमेटिक हम इस मल्टीपल रिग्रेशन मॉडल से ट्रैक कर सकेंगे। तो मल्टीपल रिग्रेशन मॉडल हमारे इकोनॉमिक्स में बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि ये हमारी वर्तमान वेरिएबल के, इंडिपेंडेंट वेरिएबल के आधार पर बीटा कोफिशिएंट को डिटरमाइन करता है और बीटा कोफिशिएंट के आधार पर हमें भविष्य के विषय में ये बता देता है कि भविष्य में स्थितियां क्या रहेंगी। आपने देखा होगा कोविड के दौरान आपको पता चल जाता था कि कब कोविड का पीक होगा और कब कोविड क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। पहले से ही आईआईटी के लोग क्या करते थे, डिटरमाइन कर देते थे, बता देते थे।
वो रिग्रेशन मॉडल के आधार पर ये चीज़ों को बताते थे। और रिग्रेशन मॉडल के आधार पर उनको ये बात पता चल जाती थी भविष्य कथन के रूप में कि हमारा फ्यूचर में हम कब पीक पर पहुंचेंगे और कब हमारे पास क्या हो जाएगा, हम बिल्कुल नॉर्मल कंडीशन पे रहेंगे। तो इन सारी चीज़ों को हम लोग इसमें समाहित कर लेते हैं। तो ये आपका मल्टीपल रिग्रेशन मॉडल और सिंपल रिग्रेशन मॉडल या सिंपल Regression Analysis और मल्टीपल Regression Analysis के नाम से जाना जाता है। तो इसके अंतर्गत क्या होता है, जो ट्रेंड हमको दिखाई पड़ता है सिंपल रिग्रेशन मॉडल के अंतर्गत आपका एक डिपेंडेंट वेरिएबल होगा, एक आपका इंडिपेंडेंट वेरिएबल होगा। तो आपका देखिए दो जब वेरिएबल होते हैं तो दो प्रकार की लाइनें आपको प्लॉट हो जाएंगी और प्लॉट होने के बाद देखिए एक जगह पर इंटरसेक्ट करेंगी और बीच-बीच में ये अंतराल आता चला जाएगा। यानी ये बताएगा कि भविष्य में अगर इंडिपेंडेंट वेरिएबल इतना रहेगा तो डिपेंडेंट वेरिएबल का मान ये रहेगा, इससे भविष्य कथन पता चल जाएगा। लेकिन जब हम एक आपके पास एक आपके पास डिपेंडेंट वेरिएबल है या आपके पास एक इंडिपेंडेंट वेरिएबल है तो यहाँ पर होता है। लेकिन जब कई कंपोनेंट आपके साथ एक साथ जुड़ जाते हैं तो हमारा कुछ ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ऐसे होने लगता है, ऐसे ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन होगा। यानी इस पर जो इंपैक्ट है ये x1 variable का, ये x2 vari-, y2 variable का और ये आपके पास y3 variable का इंपैक्ट क्या पड़ रहा है आपके इस वेरिएबल के ऊपर, इसकी स्टडी को बताता। तो अगर मल्टीपल रिग्रेशन मॉडल को अगर हम ग्राफिकली रिप्रेजेंट करें, ग्राफिकली इस मॉडल को रिप्रेजेंट करते हैं, बनाते हैं, तो हमको कुछ ऐसा ट्रेंड दिखाई पड़ता है। तो ये ट्रेंड ये दिखाई पड़ता है कि जो आपका ये वेरिएबल है ये बहुत ज़्यादा इंपैक्ट नहीं डाल रहा है, लेकिन जिसकी ढाल ज़्यादा है वो ज़्यादा इंपैक्ट डाल रहा है, तो वो उस डिपेंडेंट वेरिएबल को ज़्यादा निर्धारित कर रहा है। तो ये इसका मल्टीपल रिग्रेशन मॉडल का बेसिक कॉन्सेप्ट था जो मैंने आपके साथ डिस्कस किया है। अब आप पूछ सकते हो इससे जो बेसिक क्वेश्चन आपको समझ में आ रहा पूछ सकते हो।